Bigg Boss fame Munawar Faruqui पर हमला। munawar faruqui पर भारी पड़े फेम और फैंस, भीड़ ने फेंके अंडे, गुस्साया कॉमेडियन। कॉमेडियन munawar faruqui की पॉपुलैरिटी इन दिनों पीक पर है। जब से वे बिग बॉस के विनर बने हैं तब से वो जहां भी जाते हैं लोग उन्हें घेर लेते हैं। कई बार तो फैंस गर्मजोशी से उनका welcome करते हैं तो कई बार दांव उल्टा भी पड़ जाता है। यानी कई बार मुनव्वर को पब्लिक के गुस्से का भी सामना करना पड़ता है। ऐसा ही एक मामला मुनव्वर के साथ मुंबई में पेश आया, जहां उनकी पॉपुलैरिटी की वजह से दो रेस्टोरेंट्स में अदावत हो गई। साथ ही गुस्साई भीड़ ने मुनव्वर पर अंडों से हमला कर दिया। अंडों से जैसे ही munawar faruqui पर हमला हुआ, उन्होंने अपना आपा खो दिया और उनका भीड़ पर चीखते चिल्लाते हुए एक वीडियो सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोर रहा है, जिसमें नजर आ रहा है कि मुनव्वर गुस्से में तिलमिलाए हुए हैं और उनकी सिक्योरिटी उन्हें कंट्रोल करने में लगी है। दरअसल बुधवार को मुनव्वर मुंबई के मिनारा मस्जिद इलाके में इफ्तार पार्टी के लिए पहुंचे थे। एक रेस्टोरेंट के मालिक ने उन्हें इनवाइट किया था। फिर मुनव्वर के पहुंचते ही उनकी एक झलक पाने के लिए भीड़ इकट्ठा हो गई। यहां तक तो सब ठीक था, लेकिन जैसे ही मुनव्वर दूसरे रेस्टोरेंट जाने लगे तो रेस्टोरेंट का मालिक मुनव्वर के जाने से नाराज हो गया। रेस्टोरेंट के मालिक ने अपने कर्मचारियों के साथ munawar faruqui पर अंडों से हमला कर दिया, जिसके बाद खबर है कि पुलिस ने रेस्टोरेंट मालिक समेत उसके पांच कर्मचारियों को गिरफ्तार कर लिया है। आपको बता दें कि अभी कुछ दिन पहले भी munawar faruqui चर्चा में आए थे, जब मुंबई के फोर्ट इलाके में हुक्का बार पर पड़ी रेड के दौरान उनको हिरासत में लिया गया था। इस मामले में मुंबई पुलिस ने मुनव्वर के खिलाफ मामला भी दर्ज किया था। तो ये सब सुनकर आप जान ही गए होंगे कि munawar faruqui का विवादों से पुराना नाता है। जैसे ही एक विवाद खत्म होता है वैसे ही दूसरा शुरू हो जाता है।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.